नमस्कार प्रादेशिक समचार एकांश की खास पेशकस चर्चा में मैं लीना आप सबका बहुत स्वागत करती हूँ आजादी ये वो शब्द है जिसे सुनते ही हमारे जहन में एक सिहरन से उठती है और कभी कभी सिर्फ वक्र से उचा हो जाता है ये सिर्फ शब्द नहीं है शब्द के बहुत सारे माइने हैं हमारे देश का गर्वे प्रतीक है ये जो आजादी शब्द है जिसे सुनते ही हमारे रॉंटे जो खड़े कर देते हैं जरा आप घौर कीजएगा कभी कि सिर्फ हमारे जो सिर्फ शब्द को सुनकर हमारे जब रॉंटे खड़े हो जाते हैं तो आप सोचिएगा कि जिन्होंने आजादी के लिए लड़ाई-लड़ी जिन्होंने अपनी पूरी जीवन अपने आँख को जब इस आजादी कि कोशिस करेंगे कि आजादी हमारे लिए आजादी के किस तरह के माइने हैं और जो सक्षित हमाए साथ मौजूद हैं उनके बारे में आपको बता दूँ हमाए साथ जो मौजूद हैं खास महमान दोजाराट बैश के आईएस अधिकारी हैं आप और लगभाग तीन दश्कों का आपके पास प्रशासनी का नुभाव हैं और अगर बात करें 36 गड़ में आयुक्त के संभाग आयुक के पदपर आप है वरतमान में बहुत स्वागत है आपका आएस महादेर कावरे जी चली चर्चा की शुरूआत करते हो सबसे पहले सर आप से मेरा सवाल की 15 अगस्त के मौके पर हम जश्न मनाते हैं यह जो जश्न मनाते हैं लगभाग 200 साल की लंबी लडाई के बाद हमें आजादी मिली अब आजादी के अगर इतिहास के अगर हम बात करेंगे तो यह पूरा समय कम पड़ जाएगा और दिन भी कम पड़ जाएगा ऐसे में मैं आप से जाना च को बहुत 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 बढ़ाईयों सुपकामनाय देता हूं चातिजगर के परिपेक्ष में देखें तो यहां जो सुतुलता संग्राम सेनानी है उन्होंने आजादी की लड़ाई में अपनी कुर्बानिया दिया है यह हम चातिजगर के साहीद वी नारायन सिंजी की बा लोगों को संगठित किया और अंग्रेजों के साथ में उन्होंने लड़ाईय लड़ी और लोगों के अधिकार के लिए अपने कुर्बानिया दी है उसी पेकार से बस्तर रे भी चातिजगर के बस्तर रंचल की बात करें तो वहां सहीद गुंडादुर के दवारा जो भू की लुयाईब भी है जिनोंने अपने आओ इंसा लिया है और रिष्टाइन बाट पेकार इस्टाप लिए है और यहां के जो जो समाज है अनसुचित जन-जाती के हो अनसुचित जजाधी के हो हो अनसुचित जाती के लोग हो उन लोगने तो पिठ्ण बर जब बात होती है तो सर्चथेसगड़ की युगदान हून पर हम बात करें तो यहां पर कंडेल सत्याग्रह की एक बात होती है जिस पर गांधी जी नहीं है चाहेंगे कि उस पर भी आपको बात रहे हैं यहां पर महात्मा गांदी जी भी उस सामिल हुए थे और उसके बाद भी एक बार और उनिसो तेटीस में भी महात्मा गांदी जी की दोवारा चत्तिजगड़ का यहां पर दोरा किया गया था और उस समय जो है भी जो है चत्तिजगड़ में उन्होंने लोगों को सुद्रपंता अंदूलर में सामिल होने के लिए आधवान किया गया और उनके आधवान पर काफी चत्तिजगड़ के जो है लोगों ने अपने सुचुनता अमुलर ने अपने कुर्बानियां दी है अगर बात करेंगे 36 गड़ की तो बात होगे इतिहास की इतिहास की अगर बात करेंगे तो समय कम पड़ेगा वहीं अगर बात करें कि भारत की आजादी के लिए जो दिन चुना गया था 15 अगास 1947 का बो दिन था आप से चर्चा में यह जानना जाएंगे कि आधी रात को भारत के आजादी का एनान की हुआ था कि अधीः आजादी हमको एक आएक नहीं मेला इसके लिए बहुत सारी प्रकृइयां जो है की गई बहुत से जोय आप सब लोग जानते हैं कि सतंथप्टा के लिए जो है बहुत सारे आंदोलन हुए एक साल दो साल नहीं भलकि सेकड़ों वरसों के जो है आंदोलन के पस्चाथ आजादी मिली है और 15 अगस्त का जो जो दिन तैगिया यह था जो आधीरात को यह आजादी का दिन तैग हो था यह चुंकि प्रिटिस आसनकाल उसमें चल रहा था और यह प्लिटिवी स्विद्ध के बाद जो है यह निसीत हो गया था कि अब भारत को स्वचनता मिलें और उसके ज़स पहले भाराच लुडव आंदोलन भी उपा था और यह एक बहुत सारी प्रक्याओं के प्रस्चाज जो है स्वचनता मिली है और इसमें हमारे जितने भी लोगों ने सुचन्ता अंवलन में आउतियां दी हैं उसके पिछे जो है उन लोगों का उनके बलिदान को बेशक याद करते हैं हम 15 अगस 1947 को जब देश के आजादी का एलान हुआ था उस समय में देश को फिर एक सम्विधान भी मिला था देखा जाए तो उस समय के जो क्रां भारत का उन्होंने सपना देखा था और अभी क्या स्थिति हैं देखे जहां तक समीधान निर्माण की प्रकिया भी है आप इतिहास देखेंगे तो समीधान निर्माण भी अचानक जो है यह नहीं हुआ है बलकि उसके लिए प्रकिया अपनाई गई समीधान सभा का जो है झरण किया गया और हम दिखते हैं कि समीधान के जो प्रारूफ समिथि के मत अध्यक्यों के अध्यक्ष थे बाबसाब वीश्यक्ष को जो प्रकिया गोल्यव मेर्माण वेग है इसके प्रश्याधocy यहर समीधान का प्राμηद का प्रारूफ इवसरों कि उस समय में जो पड़े लिखे लोगों में बाबा साइब डाक्टर भीम्राव मेडिकर जी सबसे ज्यादा पड़े लिखे थे और उने विदेशों में जो है पड़ाई करके वहां के कई सारी डिग्रियां जो है आजिल भी किया था और वे भारत के एक समाज से वाकिपते और उनके डिया कि अगे वाकिए जो है किस तरह भारत जो है एक आज़ाद हो कैसे यहां का system हो, किस तरह से जो है यहां कि working हो उसल जो है उनके जो उस्त के अनुद्धान बहरत को जो है डिया है बाबा सहे भिमरा बिटकर ने जब सम्विदान का निर्मान किया वैसे तो स्वतिंतरता दिवस पर हम बात करें लेकिन बाबा सहब की आपने बात कहीं है तो आप से जानना चाहूंगी कि किस तरह क्या आजाद भारत का उन्होंने सपना देखा है 1947 में उन्होंने जब लोगों के लिए हर वर्ग के लिए सोचा फिर उस समय 1947 की बात थी अब 2024 सब चल रहा है क्या लगता है कि कितना धरातर पर उत्रा ये लोग कितने आजार हैं देखें तो बाबसाइब अमेटकर ने जो प्रावलमा रूपी जो तिस लिकिए उस पर रिजर्बेंक आप इंडिया का जो है इसका गठन हुआ उन्नीसों पैंटिस में और क्याद कर लो उनके आलगालग राइटिंग्स समय जो आलगालग समाज़ा पर भी से उन्चलित करते थे उसमें द Euch लो एज हूँ जो का सट्ट्रत करते लोगों को अच्परी अनु मावेश्च करनेे का प्रयास क्या अनोंने जो एक अदुनिक भारत के लिए जो सपना देखा, आज हम उसको दिखते हैं कि किस तरह से समानता का जो एक अधिकार है, चाहे वो सभी वर्गों में हो, महिला पूरुस में जो बराबरी का अधिकार हो, ये आज जो है हम दिखते हैं कि काफी जो है उनकी जो सोची भी बाते हैं, वो आज समीधान के रूप में, लोगों के बीच में जो है, ये आज परलेक्षित हो रही हैं, और उनका के प्रस्याद जो है, जो आज तक 2024 तक, ये उनके जो सपन है, वो आज हम धरातल पर देख रहे हैं, लेकिन से राजादी के बाद भी कुछ समाजी का समानताय बनी हुई ह और प्रशासनिक अधिकारी के तौर पर आपसे में जानना चाहूंगी, कि ये जो है, इस पर आपका क्या कहना, आपकी क्या राय है, देखिए मैं जिस छेतर से आता हूँ, विजापुर जले के बस्तर छेतर से, वहां भी मैंने महसूस किया कि आजादी के इतने सालों के बा आजप्रता का भावाविपाव मैंने ठराय हम गौ हिए और अ हिल देखंछा कि किस तरीके से जो रचे जो पानी तरथ हरा डौ पानी ऑग्लान की ऐ बात ए से जो चीज ज़ए मेटकर ने अपने लाइप में देख तन के थो ठीज डीज चुकिह लेकादे कि भानी Ćजे सभीप लिखाता है। पानी थे सामान ओर सांवा प्रवानी करना आपे थिए लुग करने के बादह है। भी मित्रा कि बात करनेट तो वहाँ, अशुछित जाती पहुले जो है काफी ना फिर चैतनी omega- нож के आदिया और फिरं जेश्पुर की बात करें तो यह जन जाती तु जैत्व मुर्ले छैत्र है बेमित्रा जिले में मैंने महसुस किया कि अभी भी हमको जो समानता का जो अधिकार है उस पर अभी भी हमको काम करने की जड़त थी जश्पूर जिले के आप कलेक्टर रह चुके हैं वहाँ पर अगर देखा जाए आजाद भारत में विकास की भी बात होती है तो आदिवासी बाहुल शेत्र हो जाता है ऐसे में विकास की कितनी जर्वत है वहाँ पर और कितना विकास हुआ है देखे जश्पूर जिले के अधिसमें मैंने महसूस किया कि वहाँ पर सिख्षा काभी मतलब बहुत सारे ऐसे सरस्थाएं वहाँ पर आई हैं उसके काराण से सिख्षा तो कभी अच्छा पोचा है लेकिन सभी वर्गों में अभी जो है तमान रूप से सिख्षा का प्रसार नहीं हूँ अभी ऐसे जन्जाती समाज है जैसे कि वहां पर पहाड़ी कौरबा और बिरहोर इस तरह की जन्जाती समाज हैं जिसमें की सिख्षा भी बहुत अच्छे से नहीं पोची है लोग उतने पड़े लिखिये नहीं है उतने जागरूप नहीं है तो उसके लिए राच जो सासन ने प्रावधान किया है कि एदी अर्टियंत्र पिछ्डे जन्जाती समूँ से कोई बिलॉं करता है और उन्हें हम बिना कम्टिटिव इजाम के किसी जॉब में यहीं लगा सके हैं तो हम आपर मैंने कुछिछिश किया था कि इन जन्जाती समूँ से हम लोग दोने सो ऐसे लोगों को सास की नोकरी में जो है जिए-जिए नूडती दिया था और अकुछिश है कि उन समूं को भागी जो जन्जाती समूँ है उनके बढ़ावादें, ताकि उन सम्मूँ से भी, चुंकि लोग सास की सेवा में आने के बात के वाल उनके परिवार का नहीं, बल्कि उनके पुरे समाज के बारे में जो है, उनका विकास करते हैं, तो यह कोईशिश किया ता, यहां तक डेवलप्मेंट वर्क की बात है, डेवलप में जादा विकास हुआ है, तेवलप्मेंट वर्स के मान से, कुछ ऐसे रोड भी थे जो कि दो राज जजज़से की धारकरण और उडिसा से लगे हुए जो मार्ग है, उसमें बहुत सालों से जो है, निसल आएवे में काम रुका हुआ था, मैंने कोसिश करके उसको काम को आगे भी बढ़ाया था, और विकास कारे अभी भी बहुत सारे से चित्रों में जो कि पहुंच वहीन थे वहां पर काम करने की अश्कारती, अभी भी ऐसा महसूष किया जाता है कि उस चेत्र में डिवलमेंट अभी और करने की आश्कारता है, निश्चित तोर पर सर जब हम अब क्या कहना है? सबको एक जसा ही कमप्टिशन देना पड़ता है तो सिच्छा के शेत्र में तो जनजाती शेत्रों में बहुत काम करने हैं और इन शेत्रों में स्टड़ी हुई थी उस पर पता भी चला था कि यहां पर बच्चों के लिए स्कूल भी अवलिबर नहीं है अर्दान सरकार के दवरा भी जो है काफी प्रयास ना किये जारें सचेत्र में यसे प्रयास विद्धियाले एक हुआरा होता है बहुत सारे आसरम श्कूल श्कूल है बहुत सारे चात्रावास है इन के माध्यम से जो है बच्चों के लिए प्रयास किया जा रहा है और मुझे लगता है कि जिदना भी प्रयास किया जा रहा है ये वर्तमान परिपेक्ष्य में देखें तो ठीक है लेकिन जहां तक कम्टिटी उजाम की बात है तो हमको इस सेत्र में और जो उसके योगे हैं जो बच्चे हैं उनके लिए अन्य चुंकि लोगों से कम्टिशन करना होता है उसके लिए हमको जो कम्टिशन देने वाले बच्चे हैं उनके लिए जरूर जो है और प्रयास करने की आउसकता है बात करें तो प्रदेश पे जो development हो रहे हैं आजाद भारत के लिए वो कितना कारगार साबित हो रहा है या कितने और development की जरुण है आजात तक विकास डवलमेंट की बात है आजात भारत में जो है जो सबने दिखे कहते हैं चाहे वो यहां पर बहुत सारे इंडिस्टीज की बात हो या हमारे जो जो कृसकों के लिए सिचाई परिवान चेत्रों हो जो अब तो अन्तरिक्ष में भी जो है भारत जो है पहुझ चुका है और विकास जो है किया जारा है और तुझ की एक कर्ष्टन तरहता है कि हमको इतनी राशी एक साल में इतनी राशी से ही डेफल्प मेंट करना है विकास करना है तो उसको देख Johnson अभी तक जो हमारे जो विकास है तुकि आजादी के अभी हम सो साल जब मनाने लगेंगे दो जार से तालिस में तो उस समय का भारत जो है काफी अभी सिप्त हुआ जो है दिखेगा एक आखरी समाल में राव से सर आजाद भार दो सो साल पहले की जो लड़ाई हुई है और आजादी के क्या माईने है आपकी नजर में आजादी क्या है लिए आजादी जो है केवल विक्तिकत आजादी निबल्कि पूरे एक समाज की आजादी जो है और पूरे लोगों की आजादी जो है यह बहुत माइने रखती है क्योंकि हमारा जो समाज है वो विक्सित होगा तो हमारा देश विक्सित होगा और अभी जो आजादी के जो 78 वी सालगरा मना रहे हैं इस अउसर पर मैं कायना चाहूंगा कि जो जिस प्रक्रिया से चलकर हम लोग अब तक पहुंचे हैं इसमें बहुत कुछ अभी किया जाना बाकी है और इसमें सरकारे लोग सबकर जो जो सब्सक्राइब काफी लंबे समय से और उनको अचानक से आजादी मिल जाती है तो उनके लिए वो आजादी के माइने क्या हो जाते हैं क्या होगा खास क्या होगा तो भारत की परिपेश में लोग देखें तो उनिस्सों सेटारीस के पहले जो है लगभग 400 सालों तक जो है आजादी तो लोगों को जब आजादी मिली इतने संगर्ष के बाद इतने कुर्भाणths के बा disappeared तो लोगों को यह समझत होगा समाज को भी देश को भी कि यहाजादी के लिए जिन लोगों ने कुर्भानिया दी है उनको हमें लृषग लां करें तो किस तरीके से लोगों न तब जाकर हमको जो है आजादी मिली है इसको जरूरी स्मरण करें और उसको लोग पढ़ने के साथ साथ जो है यह सोचें की किन परिश्तितियों में जो है उसमय आजादी के लड़ाई लड़ी गई और आज हम जो मुकाम पर पहुंचें हैं तो वह हमारे जो महापुरूस है किलिए कि वहोंधिके अचा़ लड़ाई लड़ी और जिन्होंने एक भारत को जो है नया भारत बनानी के लिए सपना देखा सबको जो है स्मरण करने का दिन है और उनकी कुर्मानियों के का Nawet lige हम इस तर पहुंच पायाय है तो जो है समन्झना होगा सम दूरा को प美味 निंक को भी देशप्रेम से जोड़ने के लिए अभयान चला रहे ह। इस पे आपका क्या कहना है। जै लों जो है उनिस्य स्ट्राइश में सागर्श ऑलेन जासर मों निगता है उसको इतने सालों के बाद संगर्श शागश के बाद ग análी त Maintenant भीस अबसां में बहुत ँरह के लिए तिरंगा भीस जो आभ estás है और इस पराम कि हम लोग हमारे पुरुवजों ने जो संगर्स किया है उसके परिणाम सुरूपी आजादी हमको मिली है और ये बहुत अच्छा अभियान है और मैं चाहूंगी सराखिर पर आजादी का जब हम मना रहे हैं तो आप अधिकारी के तौर पर लोगों को जनता को क्या मैसिस दिन अधिकार कि तो आप व आय। मिलाओं कि पाल सब्सक्राणते हमको हम मेने घजाद को तो प्रौपी प्रगर्चति दिश्ञाद और तो आंको भी बराबरी का हमको संवान तो नाने जादें जो परिवान यह बहुत नगसी जो बहुत तेजी से विक्सित हो थो उसमें भोसा बुच्छी नहीं आरके खम होगों को यह जाण रखना चगे कि हम मैं अपने शॅय्म का भी जो है जान रखें और लोगों का भी जोह जा घ्यां रखें और सुरक्ष्ट में आप दन्डूं का जो है पालन करें, सुरक्षित रहें बहुत शुक्रिया सर आपका आजादी का जश्नम बना रहे हैं और दूरदर्शन के साथ आजादी के जश्नम पे आप शामिल हुए इसके लिए बहुत शुक्रिया आपका आपसे यही कहना चाहूँगी कि दूरदर्शन पेड़वार की तरफ से आप सभी को स्वतंतरता दिवस की हारदिक शुक्कामने और जाते जाते पे आपसे यह कहूँगी मुस्कुरा रहा आज हर चहरा हर गली में छाई है बहार देखकर होसला जवानों का देश पर हुए जोपलिहार आप सभी को दूरदर्शन की तरफ से स्वतंतरता दिवस की धे सारी शुक्कामने जैहिल